Hey guys, welcome back to my channel. My name is Shriddha और आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ एक face wash शेयर करने वाली हूँ specially for dry skin के लिए और जिनके skin पे pimples और acne है उनके लिए तो first मैं face wash जो आपको दिखाने वाली हूँ वो है LATMA का blush and glow ये मैं summer में ही use करती हूँ winter में मैं कभी कभार इसे यूज करती हूँ बट summer में अगर मुझे कोई यूज करना है face wash तो मैं like makeup face wash शेयर करती हूँ ये जो है dry skin के लिए बहुत अच्छा है dry skin पे ये जो है बहुत अच्छे से वर्क करता है आपकी skin को ये मौशराइज भी करता है ये अपलाई करने के बाद कभी कभी जो है dry skin वाले कोई face wash करते है तो उनकी nose एरिया में then mouth की एरिया में चीक्स पे जो है काफी ऐसी dryness हो जाती है तो उससे जो है ये dry skin वाले जो है सभी टाइप के face wash उस नहीं कर सकते है बट ये लाइपनी का जो blush and glow face wash है ये dry skin के लिए बहुत अच्छा है आप इसे जरू ड्राइ करके देखिए ये dry skin के लिए बहुत अच्छा है समर में मेरी skin mostly tea zone में थोड़ी सी oily हो जाती है तो ये काफी अच्छे से work करता है मेरे face पे and then अगर आपकी skin dry है आपको pimples भी है तो आप Himalaya का Neem Purified face wash उस करके देखिए ये भी बहुत अच्छा है अभी ये मेरा almost finish हो गया हालाग मेरे face पे pimples है नहीं जादा बट कभी कबर आ जाते है तो मैं Neem face wash उस करती हूँ Himalaya का और ये herbal है इससे जो है आपकी skin neat clean और clear भी हो जाती है इसमें तो आपकी face पे कोई भी allergy होनी का chance नहीं होता पिंपल्स रहते हैं तो काफी careful रहना पड़ता है face के लिए face products उस करने time तो Neem face wash जो है ये बहुत अच्छा होता है जब अगर आपके face पे pimples से acne है तो उस time पे जो है मैं Neem face wash उस करती हूँ और अभी अब मेरा जो ट्यूब है ये almost finish हो गया है और summer के लिए ये बहुत अच्छा भी है तो friends ये था review face wash का for dry skin और acne pimples acne skin के लिए और I hope आज का ये वीडियो आपको useful लगा है ये useful लगा है तो इस वीडियो को like किजिए share किजिए और मेरे चैनल को subscribe कर लिजिए Shimmering Shradda, till then bye bye see you in the next video